तो पूर्व केंद्रीय मंत्री और पाटलिपुत्र लोकसभा से पूर्व सांसद रामकृपाल यादव ने इशारों इशारों में विपक्ष पर आरोप लगाते हुए कहा कि मैं तो कोई राज्य रजवाड़े का बेटा नहीं हूं। कुछ लोग पच्चीस पचास लाख रुपए देकर चुनाव जीत जाते हैं, लोगों को भ्रमित करके चुनाव जीत जाते हैं, लेकिन मैं तो जनता का सेवक हूं और अभी भी सेवा कर रहा हूं। एक सवाल के जवाब में रामकृपाल यादव ने पूर्व केंद्रीय मंत्री आर सी पी सिंह के नई पार्टी बनाने पर उनको शुभकामनाएं भी दी। हालांकि उन्होंने यह भी कहा कि उनके पार्टी बनाने से एन डी ए को कोई नुकसान नहीं होगा। जनता काफी समझदार होती है, वोट बर्बाद नहीं करती है।
सीमित नहीं रहते हैं। हम तो अनवरत जनता के बीच के लोग हैं और जनता के सुख दुख में पहले भी रहे हैं। हमारी पहचान इसी से है। मैं कोई राजा रजवाड़ा का बेटा बेटी तो हूँ नहीं कि पच्चीस पचास रुपया खर्च करके मैं चुनाव जीत जाऊंगा, लोगों को दिग्भ्रमित करके चुनाव जीत जाऊंगा, बूथ कब्जा करा के चुनाव जीत जाऊंगा। हमारी जनता है जो हमको स्नेह आशीर्वाद देते रही है और मुझे पूरा भरोसा है कोई सांसद रहे न रहे, मैं पहले भी हमारा कमिटमेंट है कि मैं जैसे सेवा करता था सेवक के रूप में आगे भी सेवा करता रहेंगे।
जनता के तरफ से आप कहेंगे कि जो वर्तमान सांसद है उनको भी क्षेत्र में आना चाहिए, घाटों का निरीक्षण करना चाहिए।
तो मैं क्यों कहूँगा, ये आप लोग कहिए, आप भी तो जनता ही हैं, उनको इस सबसे क्या मतलब है।
अच्छा, ए, एक छोटा सा सवाल है सर, कल आर सी पी सिंह ने पार्टी ज्वाइन किया है, तो नई पार्टी का गठन किया है, क्या कहेंगे सर?
हाँ हाँ, गठन किया।
कह रहे हैं कि शराबबंदी की समीक्षा भी होनी चाहिए।
अब देखिए, अब आर सी पी जी पार्टी गठन किए हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्था है, हर कोई आदमी पार्टी गठन करता है, उद्देश्यों के साथ आ, काम करने की कोशिश करता है। तो अब पार्टी आज गठन किए हैं, जो कमी चूँकि लंबे काल तक उन्होंने सब काम को देखा है करीब से, प्रशासनिक अफसर भी थे, बड़े अफसर थे, और बाद के राजनीति कार्यकर्ता के रूप में भी, भारत सरकार के मंत्री के रूप में, सांसद के रूप में।